Welcome to INEXT exam. आज है 14 नवंबर 2022 और 14 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व दयालुता दिवस यानी कि वर्ल्ड काइंडनेस डे कब मनाया गया है? तो अभी 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। सकारात्मक शक्ति और दया की डोर पर समाज में हो रहे अच्छे कामों को उजागर करने के लिए हर साल 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस यानी कि वर्ल्ड काइंडनेस डे मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया। ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं। 1 नवंबर को ही 7 भारतीय राज्यों का और 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया गया। ये 7 भारतीय राज्य अब आपको याद हो गए होंगे: केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। और 2 केंद्र शासित प्रदेश हैं लक्षद्वीप और पुडुचेरी। 2 नवंबर को international day to end impunity for crimes against journalist मनाया गया। 3 नवंबर को राजा राज चोल की जयंती मनाई गई। 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस और शिशु संरक्षण दिवस मनाया गया। 8 नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस और विश्व शहरीकरण दिवस मनाया गया। 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया। 10 नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया गया। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। 12 नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस और विश्व निमोनिया दिवस मनाया गया। तो नवंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारत में कौन सा संस्थान शीर्ष पर रहा? तो अभी क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की गई।
इसमें इंडिया में आईआईटी बॉम्बे टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अगर क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में ओवरऑल रैंकिंग देखी जाए तो चाइना की पैकिंग यूनिवर्सिटी फ़र्स्ट नंबर पर है। लेकिन सिर्फ़ इंडिया की जो यूनिवर्सिटी इसमें शामिल हुई हैं, उनमें देखा जाए तो आईआईटी बॉम्बे इंडिया में नंबर वन पे है। आईआईटी दिल्ली सेकंड नंबर पे है और आईआईएससी बेंगलोर थर्ड नंबर पे है। अच्छा क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग, ये पूरे एशिया की रैंकिंग है। तो इंडिया में तो आईआईटी बॉम्बे नंबर वन पे है, लेकिन ओवरऑल रैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे की कौन सी रैंक है? ओवरऑल रैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे चालीसवें नंबर पे है, आईआईटी दिल्ली छियालीसवें नंबर पे है और आईएससी बेंगलोर बावनवें नंबर पे है। और फ़र्स्ट नंबर पे कौन बताया मैंने आपको? चाइना की पैकिंग यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने green energy open access portal launch किया है? तो हमारे प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय मंत्री हैं आर के सिंह, इन्होंने अभी green energy open access portal launch किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा? तो श्रीलंका 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका करेगा तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रम सिंघे। अच्छा, इस मैप से एक क्वेश्चन बनता है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी। इसे इंग्लिश में पाक स्ट्रेट और हिंदी में पाक जल डमरू मंडल कहते हैं। अच्छा, श्रीलंका के उपन्यासकार सेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है। चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है। श्रीलंका ने देश में आने वाले पर्यटकों के लिए लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया। अर्जुन रणतुंगा को श्रीलंका के खेल परिषद के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो अभी हरियाणा में इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? Bandaru Dattatreya. India agri business best state award Haryana ने जीता। हरियाणा सरकार ने टी ओ एफ आई कार्यक्रम शुरू किया। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने ए उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया।
हरियाणा सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में हरियाणा सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया। और अभी जो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स जारी किया गया है, इसमें हरियाणा टॉप पर रहा है। हरियाणा में कालेश्वर नेशनल पार्क है, सुल्तानपुर नेशनल पार्क है, खोली रैतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बेर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और खपरवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियन एयरगन चैंपियनशिप में महुली घोष ने कौन सा पदक जीता है? तो मेहुली घोष ये भारत की हैं और इन्होंने अभी एशियन एयरगन चैंपियनशिप में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं मेहुली घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिद्धार्थ बेर सूर्यवंशी का निधन हुआ है, वे कौन थे? सिद्धार्थ बेर सूर्यवंशी ये एक टीवी एक्टर थे, यानी कि टीवी अभिनेता थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे सिद्धार्थ बीर सूर्यवंशी। इनका एक्सरसाइज के दौरान हार्ट अटैक की वजह से निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैश्विक उत्पादन में 41 प्रतिशत के साथ बाजरा का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा बना है? तो पूरे दुनिया में जितना बाजरा का उत्पादन होता है उसमें अकेला 41 परसेंट भारत में होता है। तो वैश्विक उत्पादन में 41 प्रतिशत के साथ बाजरा का प्रमुख उत्पादक देश अपना देश भारत बना है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अभी उड़ीसा में 10 नवंबर को बाजरा दिवस भी मनाया गया, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बॉलीवुड अभिनेता को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अभी शाहरुख खान को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। सिनेमा में उनके योगदान और ग्लोबल आइकन के तौर पर उनको ये सम्मान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 के श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान से जय नंदन को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जय नंदन। अब इफ्को यानी कि इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव, इसकी स्थापना कब हुई? 1967 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड सीईओ कौन है? डॉक्टर यू एस अवस्थी। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? दिलीप संघानी। कौन है? दिलीप संघानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में गरीब पिछड़े वर्गों के आरक्षण को 77 प्रतिशत तक बढ़ाने के लिए विधेयक पारित किया गया? तो अभी झारखंड में गरीब पिछड़े वर्गों के आरक्षण को 77 प्रतिशत तक बढ़ाने के लिए विधेयक पारित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब झारखंड तो ये है मैप पे झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड के गवर्नर कौन है? रमेश बैस। अभी बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति झारखंड की घोषित की गई। खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य झारखंड बना। बिहार और उड़ीसा के बाद तीसरा राज्य झारखंड बना है। अच्छा, झारखंड सरकार ने ब्रिटिश उच्चायोग के साथ छात्रवृत्ति समझौता किया। जून माह की अर्बन मिशन डेटा रैंकिंग में झारखंड टॉप पर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को किस शहर में हरी झंडी दिखाई गई? तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, वंदे भारत एक्सप्रेस, पहली वंदे भारत एक्सप्रेस कब शुरू हुई थी? 15 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली वंदे भारत एक्सप्रेस की शुरुआत की और अब ये दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस है। इसको बेंगलुरु में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार सितंबर माह में औद्योगिक उत्पादन कितने प्रतिशत बढ़ा है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सितंबर मंथ में औद्योगिक उत्पादन 3.1 परसेंट बढ़ा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में Kaveri south wild life sanctuary को अधिसूचित किया गया? तो अभी तमिलनाडु में Kaveri south wild life sanctuary को अधिसूचित किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप पे तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु की गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया। तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य अधिसूचित किया। पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया। तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है। अच्छा, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन होता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। पूरे देश में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य तमिलनाडु में है। अच्छा, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। तमिलनाडु ने तमिल थाई बजथू को अपना राजकीय गीत घोषित किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो अभी शिव नारायण चंद्रपॉल को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, शिव नारायण चंद्रपॉल। ये, ये वेस्ट इंडीज के पूर्व क्रिकेटर हैं और अब इनको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। अच्छा, आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना कब हुई? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। अगले दो साल के लिए फिर से इनको आईसीसी के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेले का आयोजन किया? तो अभी अरुणाचल प्रदेश में भारतीय सेना ने वालोंग मेले का आयोजन किया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.